नमस्कार दोस्तों, इंडियन मनी डॉट कॉम के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त शारदा। आज बात करते हैं उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक के ऊपर। बहुत लोगों ने मुझसे पूछा कि क्या ये बैंक सही है, क्या इसमें लोन लेना सही रहेगा, क्या इसमें खाता खोलना सही रहेगा। तो ये सारी चीज़ें हैं, ये पूरी तरह मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो ध्यान से मेरा पूरा वीडियो चेक करिएगा। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि आपको सारा नोटिफिकेशन मिल सके। और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, Indian money financial freedom app को डाउनलोड कीजिए। ये ऐप का जो लिंक है मैंने इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दिया है, प्लीज़ इसको डाउनलोड कीजिए। ये दो वर्जन में अवेलेबल है, आईओएस और एंड्रॉयड। चलिए जानते हैं थोड़ा बैंक की हिस्ट्री के बारे में। आप देख सकते हैं बोर्ड में जो उज्जीवन फाइनेंशियल सर्विसेज लिमिटेड जो है, बेसिकली एक 2005 में इसने अपना ऑपरेशन स्टार्ट किया एज एनबीएफसी। और ये बेसिकली क्या है कि सेल्फ हेल्प ग्रुप्स और जो वुमेन एंटरप्रेन्योर्स, जो वुमेन महिला एंटरप्रेन्योर्स है, उनके लिए ये लोन प्रोवाइड करती थी। अक्टूबर 7 को 2015 को इन्होंने अपना जो है अप्रूवल लिया आरबीआई से पूरी तरह बैंक स्टार्ट करने के लिए। और अक्टूबर 2019 को इन्होंने सेबी से अप्रूवल लिया 1200 करोड़ की आईपीओ लॉन्च करने के लिए। तो बेसिकली जो आईपीओ लॉन्च हुआ उनका 1200 करोड़ का हुआ। तो बेसिकली बहुत अच्छी तरह से उन्होंने अपना आईपीओ क्रिएट किया। जो बेसिकली ओनरशिप देखते हैं इसका, आप बोर्ड पर देख सकते हैं, जो प्रोमोटर है जो उज्जीवन फाइनेंशियल सर्विसेज लिमिटेड, उसका जो शेयर जो रेशियो है वो 83% की है। म्यूचुअल फंड्स का जो वैल्यू है वो 2% की है। एफ पी आईज और एफ आई आई जो इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट है इसमें वो 3% की है। और जो अदर्स, जैसे मान लीजिए आप और मैं जो शेयर होल्डिंग इसमें लेते हैं, उसका जो वैल्यू है वो 10% की है। तो मोटा मोटी इस तरह का सा ओनरशिप है इसमें। अभी चलिए जानते हैं इसका की रेशियोज, उसका जो वैल्यूज है वो जान की, जानने की कोशिश करते हैं। जो डिपॉजिट्स आप देख पा रहे हैं इसमें वो 10,656 करोड़ की है, जो इसका जो डिपॉजिट्स वैल्यू है। और जो लोन्स देख पा रहे हैं इसमें वो 13,617 करोड़ की है। तो आप देखेंगे कि जो लोन की वैल्यू है वो डिपॉजिट से इसका ज़्यादा है। दैट मीन्स आप मान सकते हैं कि जो इसका जो वर्थ है, जो वैल्यू है, लोन दिया है इसने मार्केट में, वो उसके पास इसका मतलब पैसा है। तो मतलब 3000 करोड़ की जो एक्स्ट्रा वैल्यू है वो उसने मार्केट में दिया हुआ है। अब इसमें देख पा रहे हैं आप जो इनके कर्मचारी हैं, एम्प्लॉयज़ हैं, वो ऑलमोस्ट 8000 की है। और जो इसका कस्टमर बेस है, मतलब जितना अकाउंट्स है इसके पास आप समझ पा रहे हो, वो 49 लाख की है। तो बहुत ही अच्छी है इस छोटे से तरह के बैंक के हिसाब से, तो ये बहुत अच्छी है।
मार्केट कैप जानते हैं, मतलब मार्केट कैपिटलाइजेशन इसकी वर्थ कितनी है मार्केट में। तो जो वर्थ है इसकी साढ़े चार हज़ार करोड़ की है और इसका जो शेयर प्राइस आप देख पा रहे हो ऑलमोस्ट अराउंड 26.5, मतलब 26.50 एक शेयर का प्राइस जो है इसका वैल्यू चल रहा है मार्केट में। अभी जानते हैं इसका ग्रॉस एनपीए। मैंने लास्ट वीडियो में जब मैंने दूसरे बैंकों के बारे में भी बनाया था तो मैंने ग्रॉस एनपीए बताया था। मैंने लास्ट टाइम बताया नहीं था कि एनपीए क्या है, बहुत लोगों को पता नहीं होगा। इसका नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स। तो इसमें क्या होता है, मान लीजिए आपने अगर लोन दिया है, बैंकों ने जब लोन देते हैं तो जितना लोन उनको वापस नहीं मिलता है तो उसको नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स में डाला, डाल दिया जाता है। तो बेसिकली जो इसका ग्रॉस एनपीए आप देख पा रहे हैं वो एक परसेंट की है, वो फंटास्टिक है। मतलब अगर आपने इतना, इतना करोड़ का लोन दी के रखा है तो वन परसेंट का जो वर्थ है, जो एनपीए है, वो बहुत ही अच्छी मानी जाती है। और जो एन, नेट एनपीए देख पा रहे हैं वो 0.40%। तो देखा जाए तो ग्रॉस एनपीए ऑलमोस्ट अराउंड 136 करोड़ की आएगी लगभग, और जो नेट एनपीए है वो ऑलमोस्ट अराउंड 60 करोड़ की आएगी। तो इस तरह के से जो मेरा जो रिकमेंडेशन है एनपीए के हिसाब से बहुत ही अच्छी है। तो बेसिकली जो स्मॉल फाइनेंस बैंक जो इस तरह के हैं वो प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग करती है, मतलब एग्रीकल्चर लोगों को, माइक्रो एंटरप्राइजेस को, तो इस तरह के जो क्षेत्र है उनको ही ये लोन प्रोवाइड करती है। और एज पर आरबीआई, अगर आरबीआई के हिसाब से देखा जाए तो इसको जो कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो है वो मिनिमम जो है 15% तक उनको रखनी होती है। और, और अगर इसका जो 25% जो ब्रांचेस है वो बेसिकली अनबैंक्ड एरियाज में, मतलब रूरल एरियाज में, जैसे गांव क्षेत्र में इसका होना अनिवार्य है। तो ये जो है उनका आरबीआई का रूल्स एंड रेगुलेशंस है, ये बहुत ध्यान से आपको दिखना है। तो आप देखेंगे की रेशियोज क्या है। जैसे मैंने बोला था 15% की जो कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो होनी चाहिए, आप देखेंगे तो इसकी कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो है 19%, तो बहुत ही बेहतर है, राइट। तो मेरे रिकमेंडेशन से आप अगर इस बैंक में जाना चाहते हैं या फिर खाता खोलना चाहते हैं तो ज़रूर जाइए, बहुत ही अच्छी है, बट लॉन्ग टर्म के लिए नहीं। इसका अगर एफडी देखेंगे तो ऑलमोस्ट आप मेरे रिकमेंडेशन से 5 लाख तक आप मोटा मोटी, आप चाहे तो 10 लाख, 15 लाख, 20 लाख तक भी जा सकते हो, लेकिन मोटा मोटी एक साल तक उससे ज़्यादा नहीं जाना चाहिए। अगर आप इसका देखेंगे तो इसका जो वैल्यू है, सीनियर सिटीजन जो एफडी दे रही है, वैल्यू दे रही है, वो 799 डेज के अगर आप देखेंगे, बात करूंगा तो 8.60%। आप देखिए नॉर्मल प्राइवेट बैंक्स में आप देखेंगे तो छः, साढ़े छः मोटा मोटी आपको मिलता है, बट यहाँ पे देखेंगे तो आपको 8.60% की जो है ब्याज मिल रही है। और जो नॉर्मल, अगर आप नॉर्मल सीनियर सिटीजन नहीं हो के नॉर्मल आप एफडी बनाते हो तो ऑलमोस्ट अराउंड 8.10%, फिर भी बहुत अच्छी है। तो देखा जाए तो ये बैंक आपको अच्छी खासी इंटरेस्ट दे रही है, लेकिन लोन के चक्कर में मत पड़िएगा, क्योंकि जो लोन्स है इसका बहुत ही कॉस्टली है। चौदह परसेंट से लेके सोलह परसेंट तक आपको लोन्स की वैल्यू पड़ जाएगी। अगर आप दूसरे अदर लोन्स के हिसाब से जाते हो तो छत्तीस परसेंट तक भी जा सकती है। तो मेरे रिकमेंडेशन से आप इसमें अकाउंट खाता वगैरह खोल सकते हो, एफडी वगैरह खोल सकते हो, लेकिन अगर लोन्स जाना है तो बहुत ध्यान से जाना है क्योंकि बहुत ही कॉस्टली है। तो आज मैं इतना ही बताना चाहूँगा उज्जीवन फाइनेंस के बारे में। तो मेरे रिकमेंडेशन से आप इसमें खाता खोल सकते हो। तो आगे चल के अभी और भी मैं वीडियोस बनाने वाला हूँ दूसरे दूसरे बैंक के ऊपर। अगर आपको कोई स्पेसिफिक टॉपिक चाहिए तो प्लीज़ ज़रूर मेरे कमेंट सेक्शन में लिखिए। और इसीलिए मैं बोलता हूँ कि Financial Freedom App डाउनलोड करना बहुत ज़रूरी है। क्यों? डेडिकेटेड आपको Financial Freedom कोच मिलेंगे जो कि आपको one to one, one to one आपको गाइड करेंगे। और इसमें अट्ठाईस तरह के courses हैं, जैसे मैंने लास्ट टाइम भी बताया था आपको कि म्यूचुअल फंड के बारे में जानना हो, स्टॉक मार्केट के बारे में जानना हो, रियल एस्टेट के बारे में जानना हो, मैरिज के बारे में जानना हो, बिजनेस बढ़ाना है उसके बारे में जानना हो, किस तरीके से इनकम बढ़ाना है उसके बारे में जानना हो, सारी जो चीज़ें हैं इस ऐप के थ्रू आपको एक जगह पे मिलेगी। तो प्लीज़ जाके डाउनलोड कीजिए, इसका बेनिफिट उठाइए। धन्यवाद।